Hello dear learners, PG is here and welcomes you in the PG point. यहाँ पर आपको CSJMU BEd से रिलेटेड सभी ऑफिशियल अपडेट्स दी जाती हैं विद इन अ टाइम। इतनी जल्दी आपको ऑफिशियल अपडेट कोई नहीं देगा और ये वाली जो अपडेट है ये सिर्फ आपको वही लोग प्रोवाइड करवा पाएंगे जो एक तरीके से CSJMU से जुड़े हुए हैं या जिनके पास कॉलेज लॉगिन से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, जो बच्चे नौ ग्यारह दो हज़ार तेईस, सत्रह सात दो हज़ार तेईस और सोलह आठ दो हज़ार तेईस के तहत जिनका एडमिशन हुआ था, यानी कि इस बार जिन्होंने फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लिया है या इससे पहले वाले जो बच्चे थर्ड सेमेस्टर में हैं उनके लिए है ये बात। क्या है कि इनमें पहले आपको पता है कि पहले यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम होते थे, फिर एफिलेटेड कॉलेज के, लेकिन विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालयों के स्नातक एवं परास्नातक पाठ्यक्रम हेतु शैक्षिक सत्र 2023-24 के लिए परीक्षा शिक्षण कार्यक्रम को संशोधित किया गया है। क्या संशोधित किया गया है, आइए चीज़ों को समझते हैं। देखिए, ये एक ऑफिशियल अपडेट है। इससे पहले हम चाहेंगे कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें तथा हमारे Telegram channel PG point के नाम से वहाँ से जुड़ जाएं और हमारी Instagram ID PG point official के नाम से है, वो वहाँ पे भी जुड़ सकते हैं। बीएड से रिलेटेड सभी कंटेंट आपको PG Point ऐप पे मिल जाएगा। जिनके पास ऐप है उनके पास पूरी जानकारी होगी। स्पेशली मॉडल पेपर्स तो आप लोग सॉल्व करना आप शुरू ही कर दीजिए। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि प्रदेश स्थित उच्च शिक्षा विभाग की समस्त उच्च शिक्षण संस्थाओं हेतु शैक्षणिक कैलेंडर 2023-24 के संबंध में ये पूरा आपका जारी किया गया है। अब इस कैलेंडर के अनुसार अगर बात की जाए, जैसे आप देखते होंगे एसएससी का कैलेंडर आ जाता है, वैसे ही अब जो आपके एनईपी 2020 के तहत जितने भी एग्जाम्स होने हैं उनका भी कैलेंडर जारी किया गया है। क्या बात कही गई है यहाँ पर कि जो प्रथम सेमेस्टर के बच्चे हैं उनकी जो प्रयोगात्मक परीक्षाएं होंगी, जो प्रैक्टिकल होते हैं, वो 4 दिसंबर तक कंप्लीट हो जाने चाहिए। इन्होंने कहा कि जो सेमेस्टर एग्जाम है वो 5 दिसंबर से लेकर के 20 दिसंबर तक कंप्लीट हो जाने चाहिए। इन्होंने कहा कि जो ठंड की छुट्टियां होती हैं, शीत अवकाश है ना, विंटर वेकेशन, वो 25 दिसंबर से लेकर के 5 जनवरी तक रहेगा। सेमेस्टर का जो परीक्षा परिणाम है, यानी कि जो रिजल्ट है, वो आपका 30 दिसंबर तक हर हालत में आ जाना चाहिए। ऐसा इनकी क्या है, प्लानिंग है। लेकिन प्लानिंग करना और उसको लागू होना, इसमें बड़ा अंतर होता है। अच्छा, अब वहीं पर बात की जाएगी तृतीय और पंचम सेमेस्टर के बच्चों की, यानी थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के बच्चों की जो प्रयोगात्मक परीक्षाएं हैं वो 4 दिसंबर से, सेमेस्टर जो परीक्षाएं हैं वो 5 दिसंबर से 20 दिसंबर तक, और सेमेस्टर का परीक्षा परिणाम घोषित होने की अंतिम तिथि 30 दिसंबर 2023 होनी चाहिए। लेकिन अभी मैं आपको इसका एनालिसिस भी बताऊंगी, इसलिए आपको वीडियो के अंत तक इंतजार करना होगा कि इसमें क्या कहा गया और पॉसिबिलिटीज़ क्या-क्या हो सकती हैं।
अब जो आपके इवन सेमेस्टर के बच्चे हैं, जैसे second semester, fourth semester, sixth semester, वो बच्चे ध्यान दें, इन लोगों की प्रयोगात्मक जो परीक्षाएं हैं वो फोर्टीन्थ मई 2024 तक कंप्लीट होंगी। जो इनकी सेमेस्टर एग्ज़ाम है वो पंद्रह पाँच से लेकर के तीस पाँच तक कंप्लीट होने चाहिए। और पहले क्या होता था, यही चीज़ें जून जुलाई में चली जाती थी। सेमेस्टर का जो रिजल्ट है उसको जारी करने की अंतिम तिथि पंद्रह जून दे दी है और जो छुट्टियां होंगी वो आपकी एक जून से तीस जून तक ग्रीष्म अवकाश होना चाहिए। ये कुछ कैलेंडर इन्होंने दिया हुआ है कि इस हिसाब से चीज़ें होनी चाहिए। और जिनमें अभी भी एनुअल सिस्टम चल रहा है उनकी भी प्रयोगात्मक परीक्षाएं पूर्ण होने की तिथि, यानी कि सभी जगह पे, not only this for university, ये आपका एफिलेटेड कॉलेजेस के लिए भी है, समझिएगा बात को, क्योंकि अब साथ में ही एग्जाम्स कराने की तैयारी में है यूनिवर्सिटी आपकी। वार्षिक परीक्षाएं पंद्रह पाँच से तीस पाँच के बीच में, परीक्षा परिणाम घोषित होने की तिथि आपकी पंद्रह जून दी हुई है। देखो, उपरोक्त संदर्भित परीक्षा शिक्षण कार्यक्रम का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित कराते हुए समय समय पर कृत कार्यवाही की आख्या से भी शासन को अवगत कराने का कष्ट करें। उपरोक्त संदर्भित शासनादेश दिनांक सत्रह जुलाई 2023 व दिनांक 16 अगस्त 2023 उक्त सीमा तक संशोधित समझा जाएगा तथा उसकी अन्य शत प्रतिबंध यथावत रहेगी। तो ये कुछ इस प्रकार का है, आप इसमें सिग्नेचर वगैरह भी देख सकते हैं। अब तो ये तो हो गया आपका कैलेंडर, लेकिन आपके लिए अगर मैं बात करूं कि क्या मैम ये कैलेंडर इसी बार 2030 से फॉलो हो पाएगा, तो मैंने कहा कोई भी नई चीज़ आती है, अब जैसे N E P twenty twenty आई, 2024 चल रहा है, चार साल हो गए एन ई पी को आए, तो क्या हर जगह फॉलो हो पाई? नहीं हो पाई। तो ये कैलेंडर अभी अभी आया है, तो आपको लगता है कि क्या पूरे तरीके से इस बार फॉलो हो पाएगा? नहीं। देखो, हो सकता है कि एग्ज़ाम लेट हो लेकिन रिजल्ट आपकी टाइम से आ जाए, फिर उसके बाद में फिर एग्ज़ाम भी टाइम से होने लगे, रिजल्ट भी टाइम से आ जाए, तो धीरे धीरे ये संशोधन लागू हो पाएगा, है ना। और बाकी इस बार सुनने में ये भी आ रहा है कि जो ग्रेजुएशन वाले बच्चे होंगे ना, उन्हीं के साथ बीएड वालों की भी परीक्षाएं होंगी। तो जैसा जो कुछ होगा हम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे। ये csjmu है, यहाँ पर परिवर्तन होते रहते हैं। अब ज़रा एक बात आप मेरी और ध्यान से सुनिए, जो बच्चे इस बार थर्ड सेमेस्टर में हैं उनको पता है कि उनके इस बार केवल दो ही पेपर होने हैं, ठीक है। इन दोनों पेपर के जो हमने आपको मॉडल पेपर के क्लास और मॉडल पेपर दिए हुए हैं एप्लीकेशन पे, अगर आप वो लगा लेते हैं तो ये मान के चलिए वो रामबाण है। आप केवल मॉडल पेपर लगा लो और जी इन दोनों की प्लेलिस्ट प्रेजेंट है हमारे ही यूट्यूब चैनल पर। अगर आप वो प्लेलिस्ट का एक एक वीडियो भी रोज़ देख लेते हो दोनों सब्जेक्ट्स का, यानी कि दो वीडियो और एक मॉडल पेपर अगर आप सॉल्व करते हैं ना, तो आपके अच्छे परसेंटेज लाने से कोई नहीं रोक सकता।
ध्यान रहे, यदि एक बार बैक लग जाती है तो आपकी बैक वो छः महीने में क्लियर नहीं होती है। उस बैक को क्लियर करने के लिए आपको चाहिए होता है वन ईयर। जैसे थर्ड सेमेस्टर में मान लो बैक लगी या सेकंड सेमेस्टर में बैक लगी, तो अगली बार जब सेकंड सेमेस्टर होगा या थर्ड सेमेस्टर होगा एक साल बाद, तभी आपकी वो बैक क्लियर हो पाएगी, ठीक है। और बैक वाला बवाल बहुत बेकार सा होता है, इसलिए सीटेट का एग्ज़ाम तो साल में दो बार होता है, लेकिन बीएड के लिए बहुत सतर्क रहिएगा, अच्छे से पढ़ते रहिए, स्पेशली फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स अगर आप लोग देख रहे हैं। आप लोगों के तो चार पेपर हैं तो आप लोगों को तो और अच्छे से पढ़ना चाहिए। अच्छा, मैंने क्यों कहा कि मॉडल पेपर पढ़ो, तो देखो मॉडल पेपर में ये रहा मेरे मॉडल पेपर का क्वेश्चन सर्व शिक्षा अभियान से संबंधित, और ये रहा आपके क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन सर्व शिक्षा अभियान। देखिए हमने यहाँ पर और में दिया हुआ है, इन्होंने भी और में ही वही क्वेश्चन पूछा, कस्तूरबा गांधी बालिका और Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya. That is why I am saying कि आपके model paper is most important part of this plan. देखिए राष्ट्रीय साक्षरता मिशन क्वेश्चन आ गया आपका, mid day meal scheme, mid day meal scheme. तो कहने का आशय ये है कि भैया ये क्वेश्चन पेपर सेम सेम बन जाते हैं कभी कभी मॉडल पेपर से, इसलिए अपनी प्रैक्टिस करते रहिए। अच्छा, फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए क्लासेस तो हैं ही, थर्ड सेमेस्टर वाले भी देख लें, ये आपकी क्लासेस प्रेजेंट हैं, आप इनको ज़रूर देख लीजिएगा, ये देख लीजिए। और उसके बाद में आप PG Point एप्लीकेशन आपका बहुत जल्दी प्ले स्टोर पे आ जाएगा, कुछ अपडेशन चल रहा है, कुछ एक से दो दिन का समय लगेगा। बाकी जिनके पास है वो आराम से पढ़ते रहें, जाइए आप आराम से, चाहे ई नोट्स पे चले जाइए, चाहे कोर्सेज पे चले जाइए। कोर्सेज पे जाइएगा, ऑफर अभी भी चल रहा है, ऑफर मात्र दो दिन और रहने वाला है। पेड कोर्सेज पे आप जाएंगे, सी ऑल पे क्लिक करेंगे, सी ऑल पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर, यहाँ पर दिख जाएगा विद्यालय प्रबंधन एवं नेतृत्व और शैक्षिक निर्देशन एवं परामर्श, इनको आप लीजिए, इसी में आपको क्लासेस वगैरह सब कुछ मिल जाएंगे। अच्छा, अब बात है, अब बात आती है एग्जाम की। तो एग्ज़ाम आपका जिस हिसाब से इन लोगों की तैयारी बोल रहे हैं कि दिसंबर में करवा लेंगे, करवा लेंगे, लेकिन अभी भी एक तरीके से मुझे अभी भी विश्वास नहीं है कि इतनी जल्दी ये करवा पाएंगे, क्योंकि एग्ज़ाम फॉर्म अभी हर जगह पूरे तरीके से नहीं भर पाए हैं। अभी आपका नवंबर ख़त्म होने को है, दिसंबर शुरू होने को है, तो अभी बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जहाँ पर मिड टर्म एग्ज़ाम नहीं हुए हैं, है ना। तो आप लोग भी आराम से तैयारी करते रहो, तैयारी इस कदर करते रहो कि अगर हो जाएगा तब भी आप रेडी, और नहीं हो जाता है तो फिर बहुत ही अच्छा है, है ना। बीएड वाले आप ये मान के चलो कि ज-, कि 2024 जनवरी में ही होगा आपका पेपर, है ना। बहुत बार बच्चे कह रहे हैं कि अ, मैम अब कब होगा, कब होगा। तो देखो पिछली बार कंपेयर करोगे अगर ना, तो पिछली बार का एग्ज़ाम तो मार्च तक चला गया था, क्योंकि जो आपका सीटेट का एग्ज़ाम था उसकी डेट क्लैश हुई, फिर एसएससी के एग्ज़ाम की डेट क्लैश हुई थी, तो इस वजह से डेट्स आगे बढ़ गई थी। आगे आगे बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गई कि मार्च में हुआ था उन लोगों का पेपर। लेकिन हमें ऐसा नहीं लग रहा है कि इस बार डेट्स बढ़ेंगी, क्योंकि इस बार यूनिवर्सिटी पहले ही सतर्क है। इसलिए अगर वो सतर्क है तो फिर आप भी सतर्क और सावधान रहिए, अपने प्रिपरेशन को अच्छे से करते रहिए। जो प्लेलिस्ट मैंने अवेलेबल कराई है वो पढ़ते रहिए, मॉडल पेपर सॉल्व करते रहिए। बाकी कोई डाउट है अगर आपको तो PG Point ऑफिशियल के नाम से Instagram है। लेकिन एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा, आप लोग वीडियो पूरा नहीं देखते हो और फिर Instagram में आकर के हमसे व्यक्तिगत मैसेज में पूछते हो कि मैम एग्जाम कब होगा। अरे भैया, हम कोई वाइस चांसलर थोड़ी ना है जो स्कीम बना रहे हैं और आपको बता दें, है ना।
जो भी मेरे पास इंफॉर्मेशन आती है वो मैं वीडियो के माध्यम से आपको सबसे पहले ऑफिशियली बताती हूँ। अगर आपको पसंद आती है मेरे चैनल की एकदम ऑफिशियली जानकारी तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा, लाइक और कमेंट सेक्शन में भले thank you लिखो बट ज़रूर कुछ ना कुछ ज़रूर लिखिएगा। So thank you so much, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, धन्यवाद।